आपका स्वागत है स्टूडेंट हमारे इस यूट्यूब चैनल में। जी हाँ स्टूडेंट, आपने थंबनेल में बिल्कुल सही देखा है, जून एग्जाम 2021 के ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट के लिए भी एग्जाम रिलेटेड notice आ गया है। स्टूडेंट, notice में क्या बताया गया है? notice में ये बताया गया है कि आपके एग्जाम होंगे कि नहीं। मेनली मैं आपको आज के इस लेक्चर में वही notice रीड करके सुनाऊंगा। स्टूडेंट, ये जो notice है ये ऑफिशियली notice है, इसलिए आप ये डाउनलोड भी कर सकते हैं। इस notice का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड करके खुद भी रीड कर सकते हैं। notice में क्या बताया गया है? notice में बताया गया है कि आपके एग्जाम होंगे कि नहीं। स्टूडेंट, ये जो notice है ये फुल्ली ऑफिशियल है। हम बाकियों की तरह ना आपको अंदाजा बताएंगे और ना ही किसी न्यूज साइट की न्यूज हम आपको दिखाएंगे। जो ऑफिशियल ऑर्डर आया हुआ है वही हम आपको दिखाएंगे। इस notice का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड करके आप खुद भी देख सकते हैं। इस लेक्चर में मेनली हम ये तीन पॉइंट कवर करने वाले हैं। सबसे पहले ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट को प्रमोट किया गया है कि नहीं, यानी आपके एग्जाम कैंसिल हो गए या आपके एग्जाम होंगे। उसके बाद किस बेस पर आपका result आएगा, और लास्टली हम डिस्कस करेंगे आपका result कब आएगा। स्टूडेंट, ये तीनों डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे इस लेक्चर को देखने के बाद, इसलिए आप इस लेक्चर में लास्ट तक बने रहेंगे क्योंकि ये लेक्चर आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव और हेल्पफुल होने वाला है। स्टूडेंट, भले आप इस लेक्चर को लाइक नहीं करें पर अपने फ्रेंड्स में जरूर शेयर कर दे ताकि सभी को ये जानकारी मिल सके। और लेक्चर को शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर ले, क्योंकि हमारे इस चैनल पे आपको nios का full study material free of cost मिलता है, जिसमें आपको free coaching classes करवाई जाती है, आपको फ्री नोट्स provide करवाए जाते हैं, आपको free tma और practicle files provide करवाई जाती है। इसलिए आप हमारे चैनल को subscribe कर ले। इसके अलावा subscribe करने के जो दो आपको और बेनिफिट मिलेंगे वो ये है फॉर ऑल updates, यानी स्टूडेंट हमारा चैनल जो है आपको nios की सारी अपडेट देता है। जैसे आपके एग्जाम होने तक कोई भी अपडेट आता है तो हमारा चैनल इसी तरीके से आपको इन्फॉर्म कर देगा। और दूसरा बेनिफिट क्या होगा, फॉर sycp। अब आप पूछेंगे सर sycp क्या होता है? sycp यानी करियर काउंसलिंग प्रोग्राम। हमारा चैनल हर साल result के बाद करियर काउंसलिंग प्रोग्राम चलाता है, जिसमें हम ये बताते हैं आप ट्वेल्थ के बाद इंजीनियरिंग में कैसे जा सकते हैं, आप ट्वेल्थ के बाद मेडिकल में कैसे जा सकते हैं। इसलिए स्टूडेंट आप हमारे चैनल को subscribe कर ले ताकि हमारे जब करियर काउंसलिंग प्रोग्राम के लेक्चर आए उसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो उम्मीद है स्टूडेंट आपने subscribe कर लिया होगा। तो चलिए मैं आपका ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करूंगा, लेक्चर को शुरू करते हैं। मैं अब आपको notice दिखा देता हूं। तो स्टूडेंट, ये आपके सामने आपके स्क्रीन पे notice है। मैं आपको ये पूरा notice पढ़ के नहीं सुनाऊंगा, इसमें बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा। जो इसमें मेन है वो मैं आपको बता देता हूं। तो आपका मेन जो है वो इस लाइन से शुरू होता है। इसमें क्लियर एंड कट बताया गया है जो जून एग्जाम 2021 में क्लास ट्वेल्थ के जो एग्जाम होने वाले थे वो एग्जाम कैंसिल हो गए हैं, यानी अब आपका कोई एग्जाम नहीं होगा, बिना एग्जाम के आप प्रमोट हो चुके हैं।
मैं एक बार फिर से इस गुड न्यूज़ को रिपीट करूंगा, जो जून एग्जाम 2021 में ट्वेल्थ क्लास के होने वाले थे वो कोविड 19 के कारण कैंसिल हो चुके हैं। अब आपको बिना एग्जाम के प्रमोट कर दिया गया है। जी हाँ स्टूडेंट, ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, आपको अपने फ्रेंड में भी ये शेयर कर देना। इस notice का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड करके खुद भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट, हम अपने अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल है, किस बेस पर result आएगा, यानी हमें जो प्रमोट किया गया है वो किस बेस पे प्रमोट किया गया है। तो स्टूडेंट, आपको जो प्रमोट किया गया है ये आपके tma बेस पे प्रमोट किया गया है। जिस तरीके से टेंथ क्लास को tma बेस पे प्रमोट किया गया है, बिल्कुल उसी तरीके से आपको भी tma बेस पे प्रमोट कर दिया गया है। अगर आपने tma जमा करवा दिया है तो आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, आपको प्रमोट कर दिया जाएगा। अगली चीज आती है, जिन स्टूडेंट ने अभी तक tma जमा नहीं करवाया है उनका क्या होगा। तो स्टूडेंट जिन्होंने tma जमा नहीं करवाया तो हमारा अंदाजा माने तो आपके लिए पोर्टल दोबारा से ऑन किया जाएगा। अगर पोर्टल आपका ऑन होता है दोबारा tma जमा करने का, तो हमारा चैनल सबसे पहले आपको इन्फॉर्म कर देगा। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको हमारे चैनल को subscribe करके रखना होगा। जैसे ही tma का पोर्टल ऑन होगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे, और अगर ऑन नहीं होता है तो इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। फिर आपको अगले public exam यानी अक्टूबर एग्जाम के लिए फीस भरनी पड़ेगी, या आप on demand में भी फीस भर के एग्जाम देके प्रमोट हो सकते हैं। तो उम्मीद है स्टूडेंट आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। तो चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा अगला और लास्ट सवाल है, result कब आएगा। तो स्टूडेंट मैं बताना चाहूंगा, अभी इसके रिगार्डिंग कोई भी notice नहीं आया है। जो आपका result कब आएगा इसके रिगार्डिंग कोई भी notice नहीं आया है। पर एक अंदाजे के हिसाब से मैं आपको बताऊं तो जुलाई के फर्स्ट वीक तक आपका result आ जाएगा, क्योंकि जितने भी नेशनल बोर्ड है, मैं यहाँ स्टेट बोर्ड की बात नहीं करूंगा, जितने भी नेशनल बोर्ड है, सीबीएसई हो गया, आईसीएसई हो गया, सबके result जुलाई के फर्स्ट वीक तक आने वाले हैं। इस तरीके से हम कह सकते हैं आपके result भी जुलाई के फर्स्ट वीक तक आ जाएंगे। तो उम्मीद है स्टूडेंट आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बेझिझक कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारी टीम हर कमेंट और मैसेज का रिप्लाई करती है, किसी भी कमेंट और मैसेज को इग्नोर नहीं करती है। तो चलिए यहीं पे इस लेक्चर को खत्म करते हैं। और जाते जाते अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को subscribe जरूर कर लें, क्योंकि हमारा चैनल आपको nios की सारी अपडेट देता है। अगर आपको tma जमा करने का दोबारा मौका मिलता है तो हमारा चैनल आपको इन्फॉर्म कर देगा। आपका result आता है तो हमारा चैनल आपको इन्फॉर्म कर देगा, इसलिए आप हमारे चैनल को subscribe करें। और दूसरा बेनिफिट क्या हुआ, हमारा चैनल हर साल result के बाद करियर काउंसलिंग प्रोग्राम चलाता है, जिसमें हम ये बताते हैं आप ट्वेल्थ के बाद मेडिकल में कैसे जा सकते हैं, आप ट्वेल्थ के बाद इंजीनियरिंग में कैसे जा सकते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को subscribe कर ले। तो चलिए इस लेक्चर को यहीं पर खत्म करते हैं।